मेरा नाम HARIsh SHARMA YAMDOOT है और मैं अपनी कविता जो सुनाने जा रहा हूँ उसका शीर्षक है साली पत्नी। एक बार किसी ने मेरे यमदूत नाम का लाभ उठाया, मुझे एक पत्र भेजकर मेरा उपहास उड़ाया। मेरी साली और पत्नी दोनों को आवारा बताया। लिखा था, यमदूत जी आपकी पत्नी महंगाई आजकल गजब ढा रही है। लिखा था, यमदूत जी आपकी पत्नी महंगाई आजकल गजब ढा रही है, रोज एक न एक गरीब को अपने अंक में समा रही है। और आपकी साली बेरोजगारी युवकों पर चलाती प्यार की आरी, जिसका रूप सौंदर्य देख के कुछ युवक फंस जाते हैं, कुछ तो उसका नाम जप जप के आत्महत्या तक कर जाते हैं। आखिर आप इन दोनों को क्यों नहीं समझाते? असली यमदूत को, असली यमदूत का मुझको तब मजबूरन रोल निभाना पड़ा और उन महाशय को पत्र भेजकर इस तरह समझाना पड़ा कि आधुनिक युग में हर क्षेत्र में महिला ही आगे आती हैं, इसीलिए वो दोनों जाकर मेरा कार्य कर लाती हैं। और अगर हम खुद किसी को लेने जाते तो लोग डॉक्टरों की फौज से पहले तो हमें लड़ाते, बाद में भी साथ आने के बदले डायलिसिस पे चढ़ जाते। बताओ ऐसे में हम कैसे आबादी कैसे घटा पाते।
वाह वाह भाई वाह वाह, क्या बात है, वाह वाह।
अब मैं एक रचना सुना रहा हूँ, आदर्श पति। एक दोस्त जिसके घर हम रोज पहुंच जाते थे, औरत पैर की जूती है उसको ये समझाते थे। एक दोस्त जिसके घर हम रोज पहुंच जाते थे, औरत पैर की जूती है उसको ये समझाते थे। उसकी पत्नी जो हमसे मन ही मन जल रही थी, उसकी पत्नी जो हमसे मन ही मन जल रही थी, एक दिन हमारे घर जा पहुंची जब शाम ढल रही थी। हमारी पत्नी से उसकी कुछ गुटफिट हो गई, हमारी पत्नी से उसकी कुछ गुटफिट हो गई, पत्नी की जगह वो खुद मेरे बिस्तर पर सो गई। उनके मिलाप से बेखबर रात को जब पहुंचे हम घर, लाइट जलाना फिजूल समझ सीधे बिस्तर पर जाने लगे और दोस्त की बीवी को पत्नी समझ उसके पैर दबाने लगे। वो बोली, भाई साहब आप तो आदर्श पति हो, फिर क्यों मित्रों को बहकाने लगे। अब मैं एक रचना सुना रहा हूँ, स्वप्न श्रृंखला।
मतलब स्वप्न भी, उसकी भी एक सीमा होती है, ये उस सीमा को भी पार कर गया। एक रात हमने एक ऐसा सपना देखा जो पार कर गया सपनों की लक्ष्मण रेखा। जाने कैसे हम यमलोक पहुंच गए, जहां हमारे जीवन कर्म तोले गए। कभी पाप का पलड़ा नीचे जाता तो कभी पुण्य अधिक हो जाता। परेशान हो रहे थे यमराज बेचारे, तभी संयोग बस नारद पधारे। यमराज बोले, मुनिवर इस आत्मा पर गौर कीजिए, स्वर्ग भेजूं या नर्क, आप ही फैसला कर दीजिए। नारद बोले, मेरे विचार से इसे स्वर्ग भेज दीजिए, यमदूत नाम रखने का कुछ तो बेनिफिट दीजिए। सुझाव यम के दिल को भाया, सो तुरंत ही स्वर्ग भिजवाया। स्वर्ग लोक में भारत से आया है कोई प्राणी नया, सुनते ही वहां देखने वालों का तांता लग गया। सामने खड़े थे अनेकों महापुरुष, जिन्हें आज तक हम केवल तस्वीरों में देखा करते थे। बोले, बेटा यमदूत बताओ धरती पर क्या करते थे? हमने कहा, साहित्य के बल पर समाज का सुधार किया करते थे। तभी भगत सिंह चीख कर बोले, झूठ, तुम महज बकवास किया करते थे। समाज में क्रांति लाने के बदले हसीनों पर व्यंग लिखा करते थे। भारत के टुकड़े करने को आतंकी फिरते डोले डोले, उन पर नहीं छोड़े तुमने कभी व्यंग के गोले। तभी हाथ में लाठी लिए गांधी जी भी दिखाई दिए। तभी हाथ में लाठी लिए गांधी जी भी दिखाई दिए। बोले, देश में दंगे पे दंगे होते रहे, परंतु निर्लज्ज तेरे काव्य सोते रहे। मेरी समाज पर जाकर नेता झूठी सौगंध उठाते हैं, फिर भी ढोंगी दो अक्टूबर न जाने को मनाते हैं। कर जय हिंद का उद्घोष कहने लगे सुभाष चंद्र बोस, तू कभी उन नेताओं पर भी लिख पाया? कहने लगे सुभाष चंद्र बोस, तू कभी उन नेताओं पर भी लिख पाया जिन्होंने स्वार्थ की राह पर चलकर नेताजी सबका मान घटाया। रावण बोला, मेरी लंका जल रही है, तमिलों पर गोली चल रही है, मगर मूर्ख तेरी काव्य कला श्रृंगार रस में पल रही है। हम सुन सुन के उनकी बातें खुद पे शर्माने लगे और नजरें बचाकर उनकी धरती पर छलांग लगाने लगे। परंतु तेज हवा के झोंके ने मेरा मार्ग ही बदल दिया। भारत नहीं, मैं सोवियत रूस के वर्जित क्षेत्र में पहुंच लिया। अचानक हमें कोरियाई विमान के यात्री याद आने लगे, क्योंकि रूसी सैनिक जासूस समझ के हम पे निशाना लगाने लगे। तभी एक धमाके से स्वप्न स्वप्न श्रृंखला टूट गई। मैंने कहा, अभी अभी सपने में मुझ पर बम छूटा था। श्रीमती जी हंसकर बोली, देखो ये प्याला गिर के टूटा था।